नमस्कार आदाब, सत श्री अकाल दोस्तों, मैं आपका दोस्त लवजीत कुमार एक बार फिर से हाजिर हूँ आपके लिए एक नई वीडियो लेके आपके अपने चैनल में जिसका नाम है Studycoach. तो दोस्तों DSSSB के एग्जाम्स जो है शिफ्ट में हो रहे हैं और उन सभी के एडमिट कार्ड जो है लगातार आते जा रहे हैं अकॉर्डिंग टू डेट्स। तो जिसके भी एडमिट कार्ड आ गए हैं या जिनके एग्जामिनेशन होने वाले हैं तो उनके लिए ये वीडियो में आज हम समझेंगे कि किस तरह से हमें क्या-क्या तैयारी करके हमें एग्जामिनेशन सेंटर पर पहुंचना है और क्या इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं आपके एडमिट कार्ड में। तो चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करते हैं। तो सबसे पहले आप, आप स्क्रीन पर देख रहे होंगे कि यहाँ पे आपके एडमिट कार्ड यानी आपकी डिटेल्स देखने के बाद आपको दिया होगा परीक्षा तिथि व समय यानी कि date and time of exam जो कि 6 सितंबर को होने वाला है। इसके बाद जैसे भी आपका एडमिट कार्ड आएगा नेक्स्ट डेट का, वो आपका डेट यहाँ पे शो होगा और टाइम आपको शो होगा। जैसे यहाँ पे साढ़े बारह से ढाई घंटे, मतलब साढ़े बारह से ढाई बजे तक आपका ये एग्ज़ाम होगा। यहाँ पे अगर ढाई साढ़े बारह बजे अगर स्टार्ट होना है तो ग्यारह बजे रिपोर्टिंग टाइम दिया गया है, बारह बजे गेट क्लोज हो जाएगा। उसके बाद आधा घंटा आपका जो प्रोसेस रहता है ऑनलाइन एग्ज़ाम के लिए वो आपका यहाँ पे रहेगा। और आपको जाने से पहले अपने एडमिट कार्ड में सिग्नेचर करना है यहाँ पे। ये भी जो है आपको to be done in presence of invigilator, यानी जो यहाँ वहाँ पर इन्विजिलेटर होगा वहाँ उसके सामने आपको यहाँ पे साइन करने हैं। Then आपको थंब इंप्रेशन यहाँ पे शो करना है, ये आपको वहाँ पे पहुँचने के बाद करना है। नेक्स्ट पढ़ते हैं आपका नोट्स में क्या दिया गया है। नोट में दिया गया है candidate are advise to bring e admit card in the examination centre along with one original photo ID proof as mentioned above. आपके जो एडमिट कार्ड के ऊपर यानी कि आपका आधार कार्ड आपने दिया होगा at the time of filling of application for any post of DSSSB। जब आपने DSSSB का कोई फॉर्म भरा होगा तो वहाँ पर आपने एक आईडी दिया होगा, उसका आईडी नंबर दिया होगा, जैसे कि आधार कार्ड और आधार नंबर आपने वहाँ पर मेंशन किया होगा, तो वही आईडी आपको लेके जाना है। आगे लिखा है the candidate should retain this first page of e admit card for all future references, यानी कि आपको ये पहला पेज जो है आपको फ्यूचर रेफरेंसेस के लिए संभाल के रखना है, क्योंकि रिजल्ट जब आएगा तो उस पर आपका एप्लीकेशन नंबर या रोल नंबर उस तरह से जो है आपका इस डिटेल को यूज़ किया जाएगा और आगे आपका तभी आपका आंसर्स जो है वो मिलेंगे या फिर आपका रिजल्ट जो है वहाँ से निकाल सकेंगे। नेक्स्ट पॉइंट में आपका लिखा हुआ है candidate physically appearance in the examination center should match with the photo on e admit card. जो फोटो आपके ई एडमिट कार्ड में दिया गया है कैंडिडेट जो है फिजिकली उससे मैच होना चाहिए। तो मतलब ये इस चीज़ के लिए लिखा है कि सेम पर्सन ही आना चाहिए वहाँ पे। हो सकता है कि आ, किसी और के एडमिट कार्ड को लेके कुछ मतलब इसमें कुछ हो सकता है।
ओके, तो थर्ड पॉइंट है यहाँ पे candidates are advised to follow the dress code strictly as given in the instruction to the candidate. तो कैंडिडेट को जो जनरल इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं अकॉर्डिंग टू ड्रेस कोड के लिए, तो ड्रेस कोड के लिए आपका जो है उसको स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। वो ड्रेस कोड अभी हम नीचे देखते हैं क्या चीज़ है। Candidate has to submit the self declaration that is on third page of e admit card. E admit card के थर्ड पेज पे आपको एक कोविड के लिए सेल्फ डिक्लेरेशन दिया गया है, कैंडिडेट को वो भी जो है फिल करना है, ठीक है। Regarding COVID nineteen to invigilator to follow COVID nineteen norms of social distancing as well as personal hygiene inside the examination. तो यहाँ पे जो है आपको बता दिया गया है कि आपको वो सही से फिल करके जाना है। लास्ट पॉइंट लिखा है, नेक्स्ट पॉइंट, हॉल और rooms as well as in the premises of the examination centre as per SOP issued by M O H F W. तो यहाँ पे जो है पूरी तरह से फॉलो किया जाएगा एस ओ पीज जो दिए गए हैं गवर्नमेंट के द्वारा। नेक्स्ट आपका जो इंस्ट्रक्शन दिए गए हैं कैंडिडेट के लिए वो हम यहाँ पे पढ़ लेते हैं। इंग्लिश और हिंदी दोनों में दिया गया है, दोनों चीज़ें आसानी से समझ आ सकती हैं, तो हिंदी और इंग्लिश दोनों को हम पढ़ के समझते हैं कि दिया क्या हुआ है इसमें। फर्स्ट पॉइंट है, परीक्षा केंद्र के अभ्यर्थियों को शारीरिक रूप में ई प्रवेश पत्र पर फोटो के साथ मेल खाना चाहिए। Means candidates physically appearance in the examination centre should match with the photo on e admit card. E admit card पर दिए गए फोटो से कैंडिडेट जो है मैच होना चाहिए फिजिकली। नेक्स्ट सेकंड पॉइंट आपको दिया गया है, परीक्षा केंद्र के परीक्षा केंद्र में अभ्यर्थियों का प्रवेश ई प्रवेश पत्र में लिखित गेट बंद होने के समय के समाप्त होने के साथ ही बंद कर दिया जाएगा एवं उसके पश्चात प्रवेश की अनुमति किसी भी परिस्थिति में नहीं दी जाएगी। The entry of the candidate to the examination center will be closed at the end of the gate closing time as mentioned in e-admit card. No entry shall be permitted after that. Means admit card में जो आपका टाइम दिया गया है उस टाइम पे आपको वहाँ पे उपस्थित होना है। उसके बाद आपका अगर गेट गेट क्लोजिंग हो गया है तो वहाँ पे आपको अलाउ नहीं किया जाएगा। नेक्स्ट और थर्ड पॉइंट आपको दिया गया है, अभ्यर्थियों को परीक्षा समाप्त होने से पहले परीक्षा कक्ष छोड़ने की अनुमति नहीं है। Candidate are not allowed to leave the examination hall before completion of the examination. Examination अगर आपका कंप्लीट नहीं हुआ है, टाइम कंप्लीट नहीं हुआ है, देन आपको कोई भी परमिशन नहीं है, आप वहां से हॉल छोड़कर नहीं जा सकते। नेक्स्ट है, पुस्तकें, notes, calculator, mobile phone, electronics, घड़ियां और अन्य किसी भी इलेक्ट्रॉनिक उपकरण, बैग आदि को परीक्षा केंद्र में रखने की अनुमति नहीं है। Books, notes, calculators, mobile phone, electronics watches and other electronic devices, bags, briefcases और other such articles shall not be allowed in the examination centre और प्रीमिसेस। आपको किसी भी जो चीज़ें दी गई हैं जैसे books, notes, calculator, mobile phone etcetera, ये चीज़ें जो है आपको एग्जामिनेशन सेंटर पर ले जाने की अनुमति नहीं है। वहाँ पे कोई भी कलेक्ट करने के लिए स्पेस नहीं दिया गया होगा, ना ही आप कहीं पर सबमिट किया कर सकते हैं, तो इसकी जिम्मेदारी आपकी रहेगी।
नेक्स्ट पॉइंट आपका फिफ्थ पॉइंट में दिया गया है, अभ्यर्थी ई प्रवेश पत्र पृष्ठ वन भविष्य के संदर्भ में हेतु अपने पास सुरक्षित रखें। The candidate should retain this first page of e admit card for all future references. E admit card का पहला पेज आपको संभाल के रखना है आगे के लिए, ताकि आगे कभी भी जरूरत पड़े तो उसका यूज़ करके आप आगे का जो है अपना रिजल्ट देख सकें। सिक्स पॉइंट में दिया गया है, अभ्यर्थी अपना मोबाइल नंबर एवं ईमेल ओ ए आर एस यानी कि जो इसकी साइट है में अपडेट करना सुनिश्चित करें, क्योंकि कब सभी सूचनाएं वेबसाइट, ईमेल एवं एसएमएस के द्वारा दी जाएंगी एवं व्यक्तिगत तौर पर कोई पत्राचार नहीं किया जाएगा। Updating of mobile number and email in OARS to be ensured at all intimation will be given through website, email and SMS only and no intimation through individual letters will be given. किसी भी तरह का इंडिविजुअल आपको लेटर नहीं दिया जाएगा, आपको ईमेल और एसएमएस या वेबसाइट से ही इन्फॉर्मेशन मिलेगी। इसीलिए OARS पे अपना जो मोबाइल नंबर है या ईमेल है, अगर आपका चेंज होता है तो उसको आप अपडेट करना ना भूलें, ऐसा इस पॉइंट में आपको समझाने की कोशिश की गई है। सातवां पॉइंट है, अभ्यर्थियों से निवेदन है कि वे महत्वपूर्ण संदर्भों हेतु DSSSB की वेबसाइट को समय समय पर अवलोकन करते रहें। कोई भी सूचना व्यक्तिगत रूप से नहीं दी जाएगी। यही सेम पॉइंट आपको दिया गया है। आपको DSSB की जो मेन वेबसाइट है उसको रेगुलरली देखना है ताकि इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन अगर कुछ आई है तो वो आपको मिल जाए। कोई भी सेपरेट तरह का इंफॉर्मेशन आपको नहीं दिया जाएगा। नेक्स्ट है आपका एट पॉइंट में आपको दिया गया है, सभी अभ्यर्थी दिल्ली अधीनस्थ सेवा बोर्ड की वेबसाइट यानी जो W W W D triple S B dot Delhi government dot nic dot in पर उपलब्ध सामान्य निर्देशों को डाउनलोड करें एवं सावधानी पूर्वक पढ़ें। The candidate should download and read in general instruction carefully available at board website. आप जो है जनरल इंस्ट्रक्शन जो हैं वो आप मेन वेबसाइट पर जाके देख सकते हैं, जो कि वेबसाइट आपकी गिवन है। नाइन्थ पॉइंट में आपने आपको बताया गया DSSB परीक्षा में उपस्थित होने के दौरान उम्मीदवारों को निम्नलिखित ड्रेस कोड का पालन करने का निर्देश दिया जाता है। अब आपके बात करते हैं मेन चीज़ें जो कि ड्रेस कोड के बारे में है। इंग्लिश में भी दिया गया, the candidate are instructed to follow the following dress code while appearing in D triple S B exam. तो फर्स्ट पॉइंट है जो आपको ध्यान में रखना है, लाइट क्लोथ्स होने चाहिए, ठीक है। लाइट क्लोथ मतलब कि हल्के कपड़े होने चाहिए, with half sleeves not having big buttons. ऐसी होनी चाहिए जिसमें हाफ स्लीव्स हो और बड़े बटन ना हो, किसी भी तरह का बैज या फ्लावर तरह का ना लगा हो, ठीक है। विद सलवार और ट्राउजर, या तो आपको सलवार, अगर आप फीमेल हैं तो सलवार, then mail है तो आपको ट्राउजर पहन के जाना है। नेक्स्ट बी पॉइंट है, slipper sandals with low heels shoes are not allowed. Slipper sandals जो है आपको लो हील्स वाले पहनने हैं और आपको शूज़ जो है अलाउ नहीं किए जाएंगे, ठीक है। तो इस चीज़ का आपको जो है ध्यान रखना है। ये आपके थे जनरल इंस्ट्रक्शन। नेक्स्ट यानी कि थर्ड पॉइंट पे आपको देखने को मिलेगा, जो कि इसमें पॉइंट दिए गए हैं additional instruction for candidate due to COVID nineteen. Covid nineteen की वजह से कुछ एडिशनल इन्फॉर्मेशन आपको दी गई है, उसको भी आपको ध्यान में रखना है, तो वो भी आज साथ में समझ लेते हैं।
फर्स्ट पॉइंट आपको दिया है, candidate must maintain social distancing starting from point of entry in the examination venue till his or her exit from the examination venue and follow the signage और नोटिस बोर्ड। आप जैसे ही एंट्री कर लेंगे एग्जामिनेशन वेन्यू पर, वहाँ से स्टार्ट करके जब तक आप एग्जिट नहीं कर लेते आपको हर तरह के सोशल डिस्टेंसिंग को मेंटेन करके रखना है, ठीक है। सेकंड पॉइंट में आपको बताया गया है candidate will have to bring mandatorily a signed self declaration regarding having or not having any type of COVID-19 symptoms uh, and show the same to the security guard at the entry to the examination venue. Examination venue के जो सिक्योरिटी गार्ड है उसको आपको दिखाना है क्या, self declaration, signed, signed self declaration, जो कि आपको इसी फॉर्म के लास्ट में आपको देखने को मिलेगा। उसको भी हम आगे चल के देखते हैं, वो आपको फिल करके जाना है और उसी को जो है एंट्री के टाइम पर दिखाना होगा। थर्ड पॉइंट है, in case candidate is having COVID nineteen symptom then he or she shall be allowed to appear in CBT in a separate isolation lab और हॉल। अगर ऐसा कोई सिम्टम है आपको जो कि कोविड नाइन्टीन से रिलेटेड है तो आपको जो है एक सेपरेट आइसोलेशन लैब या हॉल दिया जाएगा, उसमें आप एग्जामिनेशन सेंटर पर एग्जाम को दे सकते हैं। फोर्थ पॉइंट है, candidate must bring their own face mask, hand gloves, personal hand sanitizer, transparent bottle not more than 50 M L. आप जो है अपना खुद का क्या लेके जाएंगे, फेस मास्क या फिर हैंड ग्लव्स और पर्सनल हैंड सैनिटाइजर जो कि ट्रांसपेरेंट बोतल होना चाहिए 50 एम एल का, 50 एम एल से ज़्यादा का नहीं होना चाहिए। साथ ही साथ आप वाटर बोतल ले जा सकते हैं बट वो भी ट्रांसपेरेंट होना चाहिए। And the exam related documents यानी कि admit card, photo ID card etcetera, ये आप ले जा सकते हैं। No other items will be permitted inside examination hall और लैब। किसी भी दूसरी तरह की चीज़ें जो है, अ, एग्जामिनेशन लैब या हॉल में एंटर करने के लिए परमिशन नहीं दी जाएगी। फिफ्थ पॉइंट है, temperature of candidate will be checked at the entry of the candidate venue by a thermogun. Thermogun से आपका जो है एंट्री के टाइम पे टेम्परेचर चेक किया जाएगा। सिक्स पॉइंट है, candidates, uh, roll number and the lab number will not be displayed outside the exam venue. जैसा कि हर बार होता है, एग्जामिनेशन वेन्यू के आउटसाइड किसी भी तरह का डिस्प्ले नहीं लगेगा आपका लैब नंबर और रोल नंबर से रिलेटेड। वो आपको इंडिविजुअली जैसे एंटर करेंगे उस टाइम पे आपको बताया जाएगा, ठीक है। तो इस चीज़ का भी थोड़ा सा ध्यान रखना है, ज़्यादा पैनिक होने की ज़रूरत नहीं है कि बाहर बोर्ड नहीं लगा या एटसेट्रा एटसेट्रा। तो इस चीज़ को ध्यान रखना है, अंदर जाके आपको सब कुछ बता दिया जाएगा। सेवन्थ पॉइंट है, candidate need to follow directions given by examination center representatives in order to observe social distancing at the examination venue, entry point and examination lab. आपको जो है एग्जामिनेशन सेंटर का जो रिप्रेजेंटेटिव है, जिस तरह से वो आपको ऑर्डर देता है उस तरह से आपको जो है थोड़ा सा उसको फॉलो करना है ताकि सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन हो सके।
एट्थ पॉइंट है, at registration desk the candidate will be directed to sanitize his or her hands using sanitizer after which photograph will be captured during the registration process. Registration process के लिए आपको जो है डायरेक्ट किया जाएगा कि आप जो है अपने हाथ को सैनिटाइज करें, उसके बाद ही आपका फोटो लिया जाएगा। नाइन्थ पॉइंट है, candidates will be under CCTV surveillance from entry to exit in the examination premises. ये आपको समझ रहा है, सीसीटीवी में रहेगा आपका। और टेंथ पॉइंट जो कि लास्ट पॉइंट है, candidate is required to report at the exam venue strictly as per the reporting time mention in the admit card. Admit card में जैसे आपको टाइम दिया गया है, स्ट्रिक्टली फॉलो करना है उसको, उसी टाइम रिपोर्टिंग टाइम पे जो है आपको पहुंचना है, वहाँ पे से लेट नहीं होना है। सेल्फ डिक्लेरेशन जो आपको बताया गया था ये आपको फिल करके जाना है। इसमें सिंपल सी चीज़ें पूछी गई हैं, वो आपको बता देना है और रियल होना चाहिए इसमें, ठीक है, कोई भी हेरफेर करने की जरूरत नहीं है। सेल्फ डिक्लेरेशन में आपको नीचे दिया गया, we are concerned about your health, safety, hygiene, in the interest of your well being and that of other one, that of everyone at the venue. You are requested to declare if you have any of the below listed symptoms. Kindly tick in box yes or no accordingly. क्या आपको कफ है? कफ है तो आपको यस लिखना है, अगर नहीं है तो नो लिखना है। इसी तरह से रनी नोज या कोल्ड, फीवर या ब्रीथिंग प्रॉब्लम है तो उस हिसाब से आपको इसका आंसर पे टिक लगाना है। I am certifying that I have not tested positive for the coronavirus or identified as a potential career carrier of the COVID nineteen virus. इसमें आपको नीचे जो है क्या करना है, कैंडिडेट नाम लिखना है, अपना roll number, date of exam, exam centre name लिखना है और शिफ्ट आपको लिखना है, जो कि सभी आपको एडमिट कार्ड में दिया जाएगा। सिग्नेचर ऑफ कैंडिडेट, आपको लास्ट में सिग्नेचर करना है और ये आपका हो जाता है खत्म। तीन पेज का आपका एडमिट कार्ड होगा। जब भी आपका एग्जाम है उसको डाउनलोड करेंगे और इस तरह से अगर आपने वीडियो देख ही ली है तो आप पूरी चीज़ें समझ गए क्या क्या चीज़ें हमें लेके जाना है, किस तरह से इंस्ट्रक्शन आपको दिए गए हैं। तो सभी को फॉलो करते हुए और मैं आज इस वीडियो को ख़त्म करता हूँ। उम्मीद है ये वीडियो आपको पसंद आई हुई होगी, थोड़ी सी इन्फॉर्मेशन आपको देने की कोशिश थी, ठीक है। तो इस तरह की वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो इसको वीडियो को लाइक करें और SBSCRIBE करें मेरे चैनल को, ताकि इस तरह की वीडियोज़ आप तक पहुँचती रहे। तो कल के लिए बेस्ट ऑफ लक और आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बेस्ट ऑफ लक। आपका एग्ज़ाम जो है काफ़ी अच्छा हो, आपने काफ़ी मेहनत करी होगी। तो आज के लिए इस वीडियो में बस इतना ही। जय हिंद, वंदे मातरम।